जय हिंद, जय जवान, जय किसान। आप देख रहे हैं GYANODAY GYAN। नक्शा शुद्धिकरण पखवाड़ा सीरीज GYANODAY GYAN चैनल पर अनवरत जारी है। उसी तारतम्य में इसी वीडियो में देखेंगे कि किस त्रुटि में क्या कार्रवाई करना है, प्रतिवेदन किसे देना है, कार्रवाई के लिए सक्षम अधिकारी कौन है, कौन सी त्रुटि का प्रकरण किस मद में दर्ज होना है, कौन और किसकी आईडी से अमल होगा, अनुमोदन की आवश्यकता है या नहीं, तथा वेब जीआईएस के किस मॉड्यूल से वह त्रुटि दूर की जाएगी। इन सारे सवालों के जवाब इस वीडियो में मिलने वाले हैं, तो वीडियो को पूरा देखें। यह वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव और नॉलेजेबल होने वाला है। ऐसे वीडियो पाने के लिए ज्ञानोदय परिवार से जुड़ने के लिए सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस करके जुड़ सकते हैं। यह इस प्रकार की अभी मॉनिटरिंग की जाएगी। नक्शा स्थिति जानकारी पखवाड़ा के तहत तहसील, उसके अंतर्गत कितने कुल ग्राम हैं और उन्होंने कितनी जानकारी भर दी गई है और कितने शेष हैं। ये परसेंटेज के हिसाब से जो सही काम कर रहा है वो ग्रीन कलर में आ जाएंगे, जो बीच में चल रहे हैं वो पिंक कलर में, और जो बिल्कुल पीछे हैं जिन्होंने काम शुरू नहीं किया या वो रेड कलर में यहाँ से दिखना शुरू हो जाएंगे। तो ये रेड कलर से हर कोई बचना चाहता है क्योंकि लाल तो खतरा का निशान होता ही है। तो अभी देखेंगे नक्शा शुद्धिकरण के प्रकार में कार्रवाइयाँ किस तरीके से होनी है। तो सबसे पहले त्रुटि, तो त्रुटि खसरा में बंटांकन है, नक्शे में नहीं है। ये त्रुटि यदि आती है कि खसरे में तो बंटांकन हो रखा है लेकिन नक्शे में नहीं हुआ है, तो ये भी एक त्रुटि के अंतर्गत आता है। तो इसकी कार्रवाई के अंतर्गत आपने नक्शे में बटांक दर्ज करना है। नक्शे में जो लाइन नहीं डाली है उसको डालना है। इसके लिए पटवारी या राजस्व निरीक्षक प्रतिवेदन देगा और इसकी कार्रवाई तहसीलदार महोदय करेंगे। और ये प्रकरण आ सत्ताईस, आ तीन, आ एक सौ इक्कीस के तहत इसमें मामला दर्ज होगा और अमल इसको पटवारी के द्वारा किया जाएगा। और ऑनलाइन अनुमोदन पटवारी जब अमल कर देंगे तो इसको अनुमोदन तहसीलदार के द्वारा इसको भेजा जाएगा। तहसीलदार साहब के पास अनुमोदन करने के बाद ये कंप्लीट हो जाएगा। और एक दूसरी त्रुटि के अंतर्गत आएगा कि नक्शे में बंटांकन है परंतु खसरे में नहीं है।
तो नक्शे को जोड़कर मूल नंबर बनाना पड़ेगा। पटवारी राजस्व निरीक्षक प्रतिवेदन देंगे और इसको करने के लिए एसडीओ यानी एसडीएम महोदय इस प्रकरण को करेंगे। आ छः आ में ये प्रकरण दर्ज होगा, अमल तहसीलदार के द्वारा किया जाएगा और इसमें अनुमोदन की आवश्यकता नहीं है क्योंकि तहसीलदार इसको अमल कर रहे हैं। तो ये नक्शे को जोड़कर मूल नंबर बनाने की कार्रवाई इसमें करनी पड़ेगी। तो नक्शे में संख्यांक नंबर, नक्शे में संख्यांक की जगह एक्स वाई जेड एल इस प्रकार के अल्फा न्यूमेरिकल जो नंबर आ जाते हैं तो उनको ठीक करने के लिए नक्शा नंबर अपडेट करना होगा। जो सही नंबर है उनको नंबर को डालना है। पटवारी इसका प्रतिवेदन देंगे और इसकी कार्रवाई तहसीलदार महोदय के द्वारा करी जाएगी और प्रकरण आ बी एक सौ इक्कीस के अंतर्गत इसका प्रकरण दर्ज होगा, अमल पटवारी के द्वारा किया जाएगा और ऑनलाइन अनुमोदन अनुमोदन तहसीलदार द्वारा किया जाएगा। अगली त्रुटि है, नक्शे में कोई बटांक दर्ज करने से रह गया है। नक्शे में शेष बटांक दर्ज करना होगा यदि कोई बटांक रह गया है या रिक्त है, इस तरीके के कोई सर्वे नंबर नहीं डला है तो ये प्रतिवेदन पटवारी देंगे और इसकी कार्रवाई एसडीएम एसडीएम महोदय इस सक्षम अधिकारी हैं और आ छः आ में प्रकरण दर्ज होगा और अमल ये तहसीलदार के द्वारा इसको अमल किया जाएगा, तहसीलदार की आईडी से अमल होगा, अनुमोदन की आवश्यकता नहीं है। नक्शे में रकबा और सीमा सुधार, यदि किसी नक्शे में रकबा दर्ज नहीं है, रकबा नहीं आ रहा है और सीमा में अनिश्चितता है, सीमा से सही से नहीं दिख रही है, तो नक्शे में सीमा बनाना है, रकबा सुधारना है, पटवारी प्रतिवेदन देगा, सक्षम अधिकारी एसडीएम महोदय हैं, आ छः आ में प्रकरण दर्ज होगा और तहसीलदार की आईडी से अमल होगा, अनुमोदन की आवश्यकता नहीं है। नक्शे के नंबर्स को आपस में बदलना यानी कि विलय करना, तो निजी से शासकीय और शासकीय से निजी, इस तरीके के प्रकरण आएंगे तो पटवारी प्रतिवेदन देंगे और सक्षम अधिकारी एसडीएम महोदय हैं इसके लिए, और ये आ छः आ में प्रकरण दर्ज होगा और अमल तहसीलदार महोदय की आईडी से होगा। और आपस में नंबर बदलने का एक निजी से निजी है, एक तो निजी से शासकीय करना है या शासकीय से निजी करना है तो तो एसडीएम महोदय के ही आईडी से होगा। और एक निजी से निजी, यदि निजी से निजी कर रहे हैं तो प्रतिवेदन पटवारी या आरआई आरआई देंगे और इसके सक्षम अधिकारी तहसीलदार और एसडीएम महोदय दोनों हैं। यह प्रकरण बी एक सौ इक्कीस और आ छः आ में दर्ज होंगे, अमल ये पटवारी की आईडी से हो जाएगा।
पटवारी की आईडी से अमल होगा तो अनुमोदन तहसीलदार के द्वारा किया जाएगा। तो इस प्रकार की त्रुटियां आपके वेब जीआईएस के मॉड्यूल में किस किस नंबर पे यहाँ पर जाके करनी है, जो भी त्रुटियां हैं वो भी यहाँ पे आपको बताते चलते हैं। तो मैप यदि खसरे में बंटांकन है, खसरे में बंटांकन है और नक्शे में नहीं है, ऐसी स्थिति में इस ऑप्शन का प्रयोग करके map rectification module, map rectification module से आप खसरे में बंटांकन है और नक्शे में नहीं है तो मैप रेक्टिफिकेशन मॉड्यूल का उपयोग करके पटवारी की आईडी से ठीक किया जा सकता है। और एक दूसरी त्रुटि का प्रकार है कि नक्शे में दो अलग-अलग नंबर हैं और उनको आपस में बदलना है, तो ये वाले नंबर आप सिर्फ निजी नंबरों को आपस में बदल सकते हैं, शासकीय नंबरों को आपस में बदलने के लिए पटवारी की आईडी पर मौजूद नहीं है। तो नंबरों को यदि निजी नंबर है उनको आपस में बदलना है तो पटवारी मैप नंबर एक्सचेंज ऑप्शन का उपयोग करके बदल सकते हैं। अनुमोदनकर्ता तहसीलदार महोदय हैं। इसके बाद नक्शे में उपलब्ध अंग्रेजी हिंदी शब्द नियमावली जैसे कि अभी बताया, एक्स वाई जेड हिंदी वर्णमाला के अक्षर का खा गा या जेड हैं, तो इनको map number attribute update option जो है वेब जीआईएस में मैप नंबर एट्रीब्यूट अपडेट, इस ऑप्शन को इस ऑप्शन में जाके इस ऑप्शन को सिलेक्ट करके पटवारी की आईडी से यह सुधारा जा सकता है। अनुमोदनकर्ता तहसीलदार महोदय। नक्शे में कोई बंटांक दर्ज करने से रह गया है तो इस ऑप्शन से जोड़ा जा सकता है। मैप क्लिपिंग अपडेट, यदि किसी नक्शे में कोई बंटांक दर्ज नहीं है, नक्शे में खाली रह गया है, किसी प्रकार का कोई नंबर दर्ज नहीं है, तो वह मैप क्लिपिंग अपडेट ऑप्शन का प्रयोग करके उसको ठीक किया जा सकता है। यह ऑप्शन तहसीलदार की आईडी पर उपलब्ध है, तहसीलदार की आईडी से ही मैप क्लिपिंग अपडेट किया जा सकता है। इसके बाद एक त्रुटि होती है, यह नक्शों को जोड़ने, उनमें लाइन डालने, नक्शे की आकृति बदलने, शासकीय नंबर को निजी के साथ बदलने, नंबर्स गांव की सीमा के अंदर बनाने की सुविधा देता है। ये विलेज map correction ऑप्शन तहसीलदार की आईडी पर मौजूद है। विलेज map correction तहसीलदार की आईडी पर मौजूद है। इसमें आप नक्शों को जोड़ना, उनमें लाइन डालना, नक्शे की आकृति, यदि नक्शे में आकृति सही नहीं है और उसकी आकृति में बदलाव करना है या शासकीय नंबर से निजी नंबर बनाना है तो ये विलेज map correction ऑप्शन से किया जाएगा।
तो ये त्रुटियां थीं और किस ऑप्शन से उनको ठीक करना है और किस मद में दर्ज करना है, ये सारे ऑप्शन आपने देखे किस तरीके से करना है। इसी प्रकार के और भी वीडियो GYANODAY GYAN चैनल पर अभी आएंगे, तो उन सबको पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। यदि वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करें और शेयर करें। और ये वाली पीडीएफ अभी मैं आपको इस पे वीडियो बनाया है, ये पीडीएफ यदि आपको चाहिए तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारा telegram Link दिया हुआ है, आप टेलीग्राम पर जुड़ जाएं, मैं वहां पर ये पीडीएफ पोस्ट कर दूंगा, तो आप भी ये पीडीएफ देख सकते हैं और जान सकते हैं कि किस अधिकारी को क्या काम करना है और कौन सा त्रुटि किस अधिकारी की आईडी से होगी। Thank you for watching, have a nice day.